बुद्ध की प्रेरणा, धैर्य और समर्पण का मार्ग एक समय की बात है। बोधगया नामक एक छोटे से गांव में एक साधारण सा किसान रहता था जिसका नाम रमेश था। रमेश का जीवन कठिनाइयों से भरा हुआ था। उसका खेत छोटा था और फसलें हमेशा मौसम के हाथों प्रभावित होती थीं। उसने खुद को इस कठिन जीवन में संतुलित रखने की कोशिश की, मगर कभी-कभी उसकी मेहनत बेकार जाती और उसका दिल टूट जाता। एक दिन रमेश अपने खेत में काम करते हुए बहुत थक गया। उसने फसल की बुवाई की थी, पर बारिश की कमी के कारण सब सूखने लगा। निराश होकर उसने सोचा, मैं कितनी मेहनत करूं? क्या इसका कोई मतलब है? तभी उसका ध्यान पास के वन की ओर गया, जहां बुद्ध की उपासना करने वाले कुछ साधु थे। उन्हें देखकर उसे प्रेरणा मिली। उसने सोचा, शायद बुद्ध की शिक्षा ही मुझे इस संकट से निकाल सकती है। रमेश ने साधुओं के पास जाकर कहा, मुझे भी ज्ञान की आवश्यकता है। मैं अपने जीवन की कठिनाइयों से उबरना चाहता हूँ। साधुओं ने मुस्कराते हुए उसे ध्यान करने का सुझाव दिया। उन्होंने कहा, शांति और धैर्य से बड़ी से बड़ी समस्या का समाधान संभव है। यदि तुम धैर्य नहीं रखोगे तो कठिनाई हमेशा तुम्हारे साथ रहेगी। उस रात रमेश ने ध्यान करने का निर्णय लिया। उसने मन में ठान लिया कि वह अपने दिल की सुनेंगे। ध्यान में उसने देखा कि उसकी चिंताओं और निराशाओं ने उसे कितना कमजोर बना दिया है। उसने समझा कि अपने जीवन की कठिनाइयों को सहने का साहस होना चाहिए। अगले दिन रमेश ने अपने खेत में फिर से काम शुरू किया। उसने सोचा, अगर मुझे फसल उगाने का सही तरीका नहीं पता तो मुझे उसका अध्ययन करना चाहिए। उसने गांव के बुजुर्ग किसानों से सीखा, उनकी कहानी सुनकर और उनकी सलाह को अपने में उतारकर। कड़ी मेहनत और समर्पण के साथ वो अपने खेत की देखभाल करता रहा। समय बीतने के साथ एक दिन गांव में एक धूप भरी सुबह आई। जैसे ही सूरज की पहली किरणें खेत पर पड़ी, रमेश ने देखा कि उसकी मेहनत रंग लाई है। उसकी फसल लहलहा रही थी। उसने अपने मन में सोचा, अगर बुद्ध की शिक्षा और धैर्य न होता तो यह सब संभव नहीं था। फसल काटने के बाद रमेश ने अपने गांव की ओर रुख किया। लेकिन यहाँ एक समस्या थी।
उसने जितनी फसल उगाई थी, उसे न्यूनतम मूल्य पर बेचना था। बाजार में उसकी फसल का मुकाबला और किसानों की फसलों से था। वह फिर से निराश हुआ, लेकिन बुद्ध की सीख ने उसे नहीं छोड़ा। उसने अपने सभी किसानों से बातचीत की और एक योजना बनाई। उन्होंने अपने सामने एक समूह बनाकर मिलकर अपने उत्पादों को बेचने का फैसला किया। इस तरीके से वे एक समान मूल्य पर अपनी फसल बेचने में सफल रहे। गांव वाले रमेश की साहसिकता और एकता को देखकर प्रभावित हुए। उन्होंने अपने जीवन को बदलने के लिए बाकी किसानों को भी प्रेरित किया। धीरे धीरे रमेश गांव में एक नेता बन गया। अब रमेश ने न केवल अपने जीवन की कठिनाइयों का सामना किया, बल्कि उसने अपने गांव के अन्य किसानों को भी उनके संघर्षों से उबरने की प्रेरणा दी। उन्होंने बुद्ध की शिक्षाओं को अपने जीवन और गांव में लागू किया। गांव अब एकजुट हो गया और हर किसी ने एक दूसरे का सहारा बनने की ठानी। कुछ महीनों के बाद गांव में एक बड़ा उत्सव था। सभी ने मिलकर धान की फसल ओट किया और एक दूसरे को आशीर्वाद दिया। रमेश को देखकर सभी ने उसके प्रयासों की सराहना की। उसने कहा, यह सब हमारी एकता और धैर्य के कारण संभव हुआ। बुद्ध की प्रेरणा हमें हमेशा आगे बढ़ने के लिए मदद करती है। गांव के सभी लोग एकजुट होकर अपने जीवन को नई दिशा में ले गए। उन्होंने सीखा कि कठिनाइयां जीवन का हिस्सा हैं, लेकिन उन पर धैर्य और एकता का उपयोग कर ही विजय प्राप्त की जा सकती है। इस प्रकार रमेश न केवल अपने जीवन में परिवर्तन लाया, बल्कि उसने अपने गांव के जीवन में भी बदलाव किया। बुद्ध की शिक्षा ने उसे न केवल कठिनाई का सामना करने की ताकत दी, बल्कि उसे अपने और अपने समुदाय के लोगों के लिए प्रेरणा का स्रोत भी बना दिया। इस कहानी से हमें यह सीखने को मिलता है कि यदि हम धैर्य रखें, एकजुट रहें और बुद्ध की शिक्षा को अपने जीवन में उतारें, तो कोई भी कठिनाई हमें रोक नहीं सकती। जीवन में संघर्ष आ सकता है, लेकिन अपने अंतर्मन की शक्ति को पहचानने के बाद हम हर परिस्थिति को पार कर सकते हैं।
अगर आपको मेरी Video अच्छी लगे तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं अगली Video में।